अलाइन्स की बात कर लेता हूँ, इंडिया अलाइन्स, I.N.D.I.A. ये जो इंडिया अलाइन्स है, ये लोकसभा के लिए बनाए है, हलाकि पंजाब में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रस में तलवार किची हुई है, दिली में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रस में तलवार किची हुई है, बंगाल में T.M.C. और कॉंग्रस में तलवार किची हुई है, लेकिन सब साथ आ रहे हैं और कह रहे हैं कि आपकी सरकार को निप्टा देंगे, 2024 के अंदर मोधी को हराना है, इसलिए इनको सब को साथ हाना है, मुझे लगता है भारती जंता पार्टी के लिए उन्होंने एक और काम दे दिया, हमने बहुत सारे उनके पापों का प्राश्चित किया है, पूर में भी, उन्होंने इंडिया का नाम खराब कर दिया, उसका प्राश्चित भी हमीं करना होगा, आप करें इंडिया का नाम खराब कर दिया है, कैसे? यह जो नाम रखा है लेकिन आप लोग तो बुलाते ही नहीं हो इंडिया उनको आप उनको इंडिया लाइंस घमंडिया इसलिए नहीं बुलाते क्योंकि हम एक मर्यादा के अधीन काम करने वाली पार्टी है हमारे हाँ कुछ एक कुछ एक मूल्ले ऐसे है या बॉटर्म लाइन ऐसी है जिसका कभी उलंगर नहीं किया जाता है आप इस अलाइंस को कैसे देखते हैं आपने 2014 में लोग सब अच्छे ना बढ़ा 19 में लड़ा 2024 में अगर यह अलाइंस साथ में आता है आप क्योंकि जम्मू कश्मीर से आते हैं तो महभूबा मुफ्ती, फारुक अब्दॉल्ला, कॉंग्रेस सब एक साथ लड़ेंगे तो आप कैसे जीतेंगे अपनी लोग सब असीट बल्कि उससे में ज़्यादा सुविधा हो जाती है क्योंकि हमारा जो कारेकरता ज़्यादा सक्री हो जाता है अब मैं आपने बात की तो मैं आपको व्यक्ति बताओं यह तो पहले भी साथ थे, नाव अलग था 2014 में भी इन्होंने इकठे चुनाव लगा और मेरे अपने शेतर में भी सबने एक साथ एक ही केंडियर्ट खड़े किया थे जो समय की यूपीय थी उसके बाद 2019 में उन्होंने फिर से वही प्रियोग किया तो नतीजा यह हुआ कि 2014 में हम 65,000 से जीते थे और 2019 में हम 35,000 से जीते गए यानि 6 गुना बढ़ गए इस बार मार्जिन के रह सकता है और उत्तर भारिज की सबसे बड़ी मार्जिन थी 47 के बाद तो कहने के बता हैं यह तो हर बार ऐसे ही करते हैं नाम बदलते हैं हमेशा कठे ही होते हैं क्योंकि इन में अपने में इतना confidence मनोबल आप पे शवास नहीं है कि अकेले से लड़ सकते हैं जी लेकिन यह जो एक आरोप आपकी सरकार पे लगता है और फारुक अबदल्ला भी बार बार कहते हैं कि आप अखलियतों को डराते हैं मोदी राज में मुसल्मान जो है वो डरा हुआ है फारुक अबदल्ला का तो यह तक कह रहा है कि बीजे पी डर और नफरत की राजनीती करती है और क्या वो 24 करोड मुसल्मान जो इस देश के नागरिक है उनको क्या चाइरा भेज देगी देखिए ये उपीनियन या ये राय उन व्यक्तियों क्यों हो सकती है जिनका कोई अपना अजेंडा हो कभी आप उस तबके के उस वर के आम व्यक्ति से बात करके देखें जब उतर प्रदेश का चुराव हुआ हम लखनाव में वहां पर परचार कर रहे थे विश्वी देले में भी एक तरह की इस तरह की इनने हवाश रुकी कि साब ये आएंगे तो ये हो जाएगा जब असम्बली का चुराव था भारती जन्ता पाटी आएगी तो इस वर को इस तरह से तंग करेगी ये जैसे आप कह रहे हैं तो हम वहां जाकर के आम बीच में बैठते तो बच्चियों से बात होती जो विश्वी देले की स्टूडन्स ही और मुस्लिम समुदाई की तो हमने का भाई साब किसी ना किसी को तो वोड़ देना है तो क्या तैय करना है आप हम ये नहीं कह रहे हैं आप 13 जन्ता पाटी को दो ये समाजवादी को दो ये कांगर्स को लेकिन देना तो है ये मेरी बात सुन लिए जी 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 तो मैंने का हम इस चर्चा को जारी रखेंगे दो चार दिन कोई जल्दी नहीं है अभी चुनाओं में कोई दिन थे फिर हम एक बार फिर से जब दूसरी मरतबा गए तो यही बात आई तो एक बच्ची उठके बोली कि अगर देना ही है तो फिर ठीक है भाज़वा कोई दे देंगे तो उनने पूछा क्यों बोली इसलिए कि कम से कम ममी शाम को पांच बजे के बाद मना नहीं करती स्कूटी पे जाने के लिए बाहर तो जो आम मानस है उस वरक का और आम महिलाएं हैं मुसलिए वरक के उनसे पूछिए पहली बार किसी ने चिंता की चाहे वो ट्रिपल तलाग था चाहे सुरक्षा थी अब उनके प्राइटीज उनकी प्रासिविक्ताएं भिन हैं क्योंकि उन्होंने चुनाव नहीं लड़ना ये विव उन लोगों का जो चुनाव की द्रिश्टी से अपना विव बना रहे हैं लेकिन सनातन को लेके बीते कुछ दिनों में बड़े सारे बयान आए हैं चाहे वो उधे निदी स्टालिन हो चाहे वो प्रियांग खडगे हो मलिक अरजुन खडगे साब के सपुत्र जो की करनाटक सरकार में मंत्री हैं चाहे वो स्वामी परसाथ बोर्या हो यूपी के अं लेकिन मैं उस बात में भी ना जाते हुए केवल इतना कहूंगा कि एक राजनेतिक दल होने के नातेविया सारविजनेतिक जीवन में हमेरी जो एक एक बेसिक हमारा जो मूल्य है वो यह है कि हम सम्विधान के मर्यादा के भीतर और सम्विधान की पद्दती के अंतरगत बा रोद करना सम्विधान में तो इसका कहीं कोई गुजाईशी नहीं है तो यह तो अपना अपना फेथ है पहली बात तो यह है कर मोटे तौर पर यह देखा जाए तो मुझे लगता है यह वाद वहीं से समाप्त हो जाती है जो इसको खीचना जा रहे है तो इसलिए कि उनका एक स्वार्त है, एक एजंडा, एक हिडन एजंडा के तहत हो करने कोशिश करना है अगर वो भी समीधान क्या पालन उसी परकार करें जिस परकार से के हमारे कारे करता करते हैं तो इस परकार की बहस अथ्वा चर्चा की कुंझाहिशी नहीं होग्रिया. जी, मेरा अगला सवाल है कि मनिपूर को लेकर, क्योंकि आप नॉर्थ इस्ट में आपका बहुत आना जाना रहता है, मनिपूर में जो हुआ उसको लेकर बहुत सारे सवाल और जवाब किये गए, सदर में भी किये गए, विपक्ष कहता है राप प्रधार मंत्री चुप हैं, म मुझे लगता है कि पिछले कुछ सालों में भारत सरकार के किसी भी मंत्री की और से, किसी परस्तिती को लेकर के विशेशकर पूर्वत्तर के संदर्व में इतना विश्तरित बियान नहीं दिया गया, अमित भाई शाह ने एक एक घट्रा को ना केवल उसको समझाया, उसका पीछे के संदर्व को भी ब्यान किया और उसके पीछे के जो जो कड़ी रही, श्रंकला उन उस घटने की, वो और उसका आने वाले समय में क्या प्रोग्नोसिस होता है, मुझे लगता है इससे बड़ा विश्तरित और बड़ा विज्ञानिक ढंक से प्रस्तुत किया हुआ पर विपक्ष तो परधानमंत्री से ही सुनना चाह रहा था। आपने टीम इंडिया की बात करी तो इंडिया या भारत? भारत, हम तो भारत भी कहते हैं और इंडिया भी कहते हैं और अगर आपको अच्छा लगता है भारत सुनना तो हम भारत कहते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत उनको है जो इंडिया और भारत के नाम की राहिनिती करना जा रहे है पर विपक्ष ने अपने नाम इंडिया रखा तो भारत की प्रधान मंत्री ने प्राइम निस्टर भारत लिख दिया पहले प्राइम निस्टर आप इंडिया लिखते थे इसलिए क्योंकि उनकी सोच में वो बात है वरना भारत तो नाम था ही था और वलके समीधानिक जब और डॉक्टर अम्बेद कर ने स्वाइम काके सावी इतनी लंबी चर्चा हो गई है यह खत्मी नहीं होगी अच्छा आपने क्या कमाल कर दिया है पहले चंद्रयान उसके बाद भारत का अधित्ते मिशन लॉंच हो गया है अब गगनियान की बात हो रही है बदला क्या है बदलाव क्या आया है हाँ ये बहुत अच्छा प्रशन है बदला ये है कि मोधी जी ने पुरानी जो गुजरे समय की गुजरे वक्त की बंदिशें थी उन से वो समाप्त किया आपको याद होगा जब पहले कोई रॉकेट जाता था तो किसी अख़वार के छोटे से एक कॉलन में अंदर 11 पेज पर छोटी सी ख़वराती के एक रॉकेट लॉच्छ हुआ जिरी हरी कोटा कहा है उसकी डेट लाइन होती किसी को नहीं पता था आज जब अधित्या की किसमें एक हजार, एक हजार मीडिया परसन और वहां पर किसी कॉंग्रस वाल ने ट्वीट किया कि है क्या ने यह हुआ हुआ तो उन्हें मोझे पूछा मैंने का वें दिद यू कर लास्ट उनने काई काई के आम कॉमिंगर फ़र्डी फर्स ताम मैंने का यह ने ने हुआ क्यों कि आपने सिरी हरी कोटा के किवार खोल डाले, दरवाजे खोल डाले, लोगो को अंदर आने दिया, हजारों की संख्या में, बच्चे, जवान, कॉलेज, स्कूलों के बच्चे, मंतरी गण, पंजाब से लेकर के तलंगाना तक वहां मौजूद थे, और यह वो स्थान था, जहां दस व्यक्ति केवल उस मिशन के टीम के मेंबर बैठ कर करते हैं, और गोप नहीं था कि बच्चे में काम करते हैं, ना मालूं क्यों, जब मोधी जी का आगे, बच्चंद्रियान को लेके भी राजनीती हो गई, और पंडित नेरू की देन हैं, यह सब कुछ, आज उनमें से बहुत सारे entrepreneur बन गए, अब आप कहरे हैं, नहरू जी, अब आपने शायद वो चितर देखे होंगे, सारा भाई के, जब वो अपने bicycle के carriage पर launching vehicle उठा के ले जा रहे हैं, जी, जी, ये था साधनों का अभाव उस समय, ये उस वक्त आलम था, तो वो जो अभाव था, देखे हमारे बस प्रतिवा भी थी, विज्ञानिक भी थे, योग्यता भी थी, मेहनत करने का मादा भी था, आँखों में सपने भी थे, और विश्वस्तर के scientific minds, लेकिन अभाव था साधनों का, अनुकूलता का भाव था, that enabling milieu was provided by Modi, ये फर्क है, उस समय और इस समय का, अज investment हो रही है, पहले वो अभाव होता है, उसी उसी limited resources में काम कर रहे थे, क्योंकि जो milieu, जो enabling atmosphere पैदा करना है, वो policy planners के द्वारा होता है, या political leadership, वो अभाव मोदी जी ने पूरा किया.